आजकल के समय में शराब पीना कई लोगों का शौक बन चुका है। कई ऐसे लोग भी हैं जो शराब पिए बिना नहीं रह पाते। इसलिए हर देश में शराब पीने से जुड़े कुछ कानून बनाए हुए हैं और साथ ही साथ जिनका उल्लंघन करने पर लोगों को सजा भी हो सकती है। पर दुनिया के कुछ देशों में शराब को लेकर कुछ ऐसे कानून भी हैं जिन्हें जानकर हो जाएंगे हैरान। तो आइए जानते हैं शराब पर बनाए गए दस देशों में अजीबोगरीब कानून। नशे में गाड़ी चलाने का कानून। शराब पीकर गाड़ी चलाना किसी के लिए भी घातक साबित हो सकता है। इसको लेकर हर देश ने कड़े कानून भी बनाए हैं। अल सल्वाडोर में शराब पी के गाड़ी चलाने पर आपका फायरिंग दस्ते से सामना हो सकता है। स्वीडन के कानून के मुताबिक शराब बेचना सरकार के हाथ में होता है। बताया जाता है कि 3.5 परसेंट से ज़्यादा शराब केवल सरकार ही बेच सकती है। स्वीडन में शराब बेचने पर सरकार का नियंत्रण होता है। बोलीविया में शराब पीने को लेकर एक अलग सा कानून बनाया गया है। बोलीविया में रेस्तरां और बार में शादीशुदा महिला सिर्फ एक गिलास वाइन पी सकती है, क्योंकि कई बार नशे में महिलाओं के साथ छेड़छाड़ हो जाती है। इसलिए यह कानून बनाकर अपराध रोकने के प्रयास किए जा रहे हैं। भारतीय राज्यों में शराब पीने को लेकर अलग अलग कानून बनाए गए हैं। महाराष्ट्र में अगर आपको शराब पीनी है तो आपको आधिकारिक तौर पर लाइसेंस की जरूरत होती है। यह लाइसेंस सिविल अस्पताल में जाकर बनवाया जाता है। जर्मनी में नशे में साइकिल चलाना काफी गंभीर माना जाता है। जर्मनी में अगर कोई नशे में साइकिल चलाता हुआ पाया जाता है तो उसे मनोवैज्ञानिक समीक्षा के लिए जाना पड़ता है। I hope you guys अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so watching video. धन्यवाद।